हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक हमारा है Election law और कॉन्स्टिट्यूशन। ये दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एक केस का नाम है K. Prabhakaran versus P Jayarajan A I R 2005। ये 5 जजेस सुप्रीम कोर्ट बेंच का केस है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन बेंच का केस है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए समझते हैं। हमको पहले समझना है कि हम इसके पहले दो केसेस ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। पहला था Union of India versus Association for Democratic Reforms, जो 3 जजेस का केस था, और ये 2 जजेस का केस कौन सा था? PUCL versus Union of India 2003। ये आप प्लेलिस्ट में जाके पहले देख लीजिए और फिर इस पे आइए। तो अब हम बात करते हैं इस केस की, जिसका नाम है K. Prabhakaran versus P Jayarajan A I R 2005 supreme court 688। ये कॉन्स्टिट्यूशन बेंच का केस है। इस केस में क्या हुआ आपको समझने से पहले समझना पड़ेगा सेक्शन 8 ऑफ आरपीए एक्ट 1951। हमारे पास Election law के ऊपर दो मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉज हैं, वो है आरपीए 1950 और आरपीए 1951। आरपीए मतलब रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ पीपल एक्ट। अब आरपीए 1951 का सेक्शन 8 बताता है कि कब कब एक व्यक्ति चुनाव में खड़ा होने से बाहर कर दिया जाएगा, यानी कि कब कब वो कन्विक्ट हो जाए और उसके बाद उसको चुनाव में खड़ा ना होने दिया जाए। इसका जो क्लॉज 1 है वो ये कहता है कि अगर एक व्यक्ति कन्विक्ट हो जाता है इस कानून के अंदर, जैसे कि कस्टम्स एक्ट, फेरा या protection of civil rights act, इस कान-, कानूनों के अंदर अगर वो सज़ा पाता है तो फिर वो 6 साल तक बाहर कर दिया जा सकता है। अगला क्लॉज 2 क्या कहता है कि अगर कोई व्यक्ति लॉ ऑन होर्डिंग या प्रॉफिटेयरिंग के अंदर कोई अपराध करता है या डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट के अंदर डाउरी लेता है तो भी वो 6 साल तक बाहर कर दिया जा सकता है। अगला क्लॉज क्या कहता है कि अगर कोई और लॉ के अंदर, यानी कि जो क्लॉज 1 और क्लॉज 2 में लॉज बताई गई हैं उसके अलावा अगर वो 2 साल तक सज़ा पाता है किसी भी अपराध के अंदर, तो फिर भी वो 6 साल तक बाहर कर दिया जा सकता है। लेकिन इसका एक इनबिल्ट एक्सेप्शन दिया हुआ है क्लॉज 4 के अंदर, और वो ये कहता है कि अगर कोई सिटिंग एमपी, एमएलए या MLC to continue their posts provided they appealed against their conviction और sentence in higher courts within 3 months from date of judgement, यानी कि अगर कोई सिटिंग एमपी या एमएलए है, अब वो आगे चुनाव लड़ रहा है और इसके साथ साथ वो कन्विक्ट हो चुका है किसी भी अपराध के अंदर, चाहे 2 साल, चाहे 3 साल, चाहे कितने भी साल, लेकिन उसने 3 महीने के अंदर अपने कन्विक्शन के सज़ा पाने के 3 महीने के अंदर अंदर ही अपील कर दी, तो वो चुनाव में खड़ा हो सकता है। इसका मतलब जो नॉर्मल कैंडिडेट्स हैं उसके लिए एक कानून और सिटिंग एमपी, एमएलए और एमएलसी के लिए एक अलग कानून। अब यही कॉन्स्टिट्यूशनलिटी चेक हो गई इस केस के अंदर K. Prabhakaran में, और कोर्ट ने यह कहा कि 8(4 of the act operates as an exception based on the factor of membership of a house. क्योंकि वो एक हाउस का मेंबर है इसीलिए उनके लिए कानून अलग है।
बाद में इसको ओवरटर्न भी किया गया है, उसको बाद में समझते हैं। तो कोर्ट ने यहाँ पे ये कहा एट फोर के अंदर कि the purpose of carving out an exception between sitting legislators, यानी कि जो अभी बैठे हुए एम पी एम एल ए हैं जो लॉ बना रहे हैं, और कैंडिडेट्स जो अभी चुनाव लड़ के आएंगे, जो अभी कुछ भी नहीं है, उन दोनों में फ़र्क है। और पर्पस क्या है कि हाउस को प्रोटेक्ट करना। तो इस रीज़न के साथ साथ इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनलिटी ऑफ एट फोर को मेंटेन रखा और कहा कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल सेक्शन है। लेकिन हम जो नेक्स्ट केस डिस्कस करने वाले हैं कल, उसमें हम देखेंगे कि कैसे Lily Thomas versus Union of India के केस में 2013 में एक टू जजेस ने एट फोर को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया है। आइए समझते हैं उसको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you everyone.